सिंगर neha kakkar अक्सर किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बनी रहती हैं। एक बार फिर से वह अपनी शादी को लेकर चर्चों में हैं। खबर यह है कि नेहा अपने दोस्त rohanpreet singh के साथ शादी करने वाली है। हालांकि अभी तक इस खबर पर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है। सूत्रों के अनुसार से नेहा और रोहनप्रीत इस महीने के अंत तक शादी कर लेंगे। यह शादी दिल्ली में होगी और पैंडेमिक को देखते हुए इसमें कम ही लोग शामिल होंगे। एक रिपोर्ट के मुताबिक दोनों चौबीस अक्टूबर को सात फेरे लेंगे। हालांकि रोहनप्रीत के मैनेजर ने सूत्र की बात से इनकार करते हुए कहा है कि उन्होंने भी ऐसी खबरें सुनी हैं। दोनों ने बस एक वीडियो में साथ में काम किया है, जिसके कारण उन्हें लिंक किया जा रहा है। रोहनप्रीत का अभी शादी का कोई प्लान नहीं है। पिछले दिनों नेहा और रोहनप्रीत ने एक म्यूजिक वीडियो में साथ में काम किया था। इसमें नेहा रोहनप्रीत से लॉकडाउन में शादी करने को कहती हैं। उनके इस वीडियो को दोनों की शादी का हिंट माना जा रहा है। रोहनप्रीत ने इस वीडियो को सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था, जिसमें नेहा उनसे डायमंड रिंग पहनाने की डिमांड करती हैं। इसके बाद वीडियो में रोहनप्रीत नेहा को अंगूठी पहनाते हुए नजर आते हैं। मालूम हो कि रोहनप्रीत रियलिटी शो मुझसे शादी करोगे का हिस्सा भी रह चुके हैं। वो शो में कंटेस्टेंट थे जिन्हें शहनाज गिल को शादी के लिए इम्प्रेस करना था। रोहनप्रीत जन्नत जुबैर के भी अच्छे दोस्त हैं। उनके बर्थडे पर रोहनप्रीत ने उनके लिए एक फोटो भी शेयर की थी। नेहा पहले भी आदित्य नारायण के साथ शादी को लेकर सुर्खियां बटोर चुकी हैं। इंडियन आइडल के सेट पर उनकी शादी के ढोल तक बज चुके हैं। आदित्य संग नेहा की कई तस्वीरें इंटरनेट पर छाई हुई थी। वेडिंग की खबरों के बीच नेहा और आदित्य का म्यूजिक वीडियो रिलीज हुआ था। इस वीडियो को लोगों ने काफी पसंद किया था। वीडियो में नेहा के भाई टोनी कक्कड़ ने भी आवाज दी थी, साथ में एक्टिंग भी की थी। कुछ दिनों तक ये खबर चलने के बाद पता चला कि ये सब महज एक नाटक था। दोनों ने इंडियन आइडल के सेट पर सिर्फ शो की टी आर पी के लिए ये सब किया था। और ऐसे ही खबरों से बने रहने के लिए अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें।